नमस्कार आयोध्या में श्री राम के मंदिर निर्मान को लेकर तैयारियां तेज होती जा रही है ना सिर्फ राम नगरी बलकि पूरे देश की जनता को राम लला के भवे मंदिर बनने का इंतिजार है इसी कड़ी में प्रधार मंत्री नरिंदर मोदी एक बड़ी बैठक करने जा रही है ये बैठक 25 जून को होगी 25 जून को आयोध्या में चल रहे विकास कारियों को लेकर ये बैठक आयोजित की गई है जिसमें पी-म समीक्षा करेंगी इस बैठक में पी-म मोदी आयोध्या को लेकर क्या कुछ मास्टर प्लान बनाये गया है किस तरह से उस प्लान को अमली जामा पहनाये जाएगा इसको लेकर अधिकारियों से विचार विमर्श करेंगी आपको बता दें ये बैठक विजियो कॉन्फरेंसिंग के जरी होगी मिली रिपोर्ट्स के मताबिक इस बैठक में आयोध्या में एरपोर्ट बनाने को लेकर भी चर्चा की जा सकती है इस मीचिंग में ना सिर्फ अधिकारी बलकि यूपी के मुख्यमंतरी योगी आधितिनाद भी शिरकत करेंगे खबर है सीम योगी आयोध्या में राममंदर निर्मान को लेकर अब तक हुए कारियों की रिपोर्ट पीम के सामने पेश करेंगे ये बैठक एक लंबे वक्त के बाद हो रही है हालाकि इससे पहले भी कई बार बैठके हो चुकी है लेकिन इस बैठक के बाद कई बड़े फैसनों का एलान किया जा सकता है 25 जून को होने वाली इस बैठक को लेकर भी तैयारियां शुरू हो गई है खबर है शासन के अधिकारियों ने जिला प्रशासन और संबंदित विभागों को तैयारियां पूरी करने की निर्देश दिये हैं बैठक में पिये मोदी राम मंदिर ही नहीं बलकी सर्यू घाट के सौंदर्य करन और भगवान राम की प्रतिमा को लेकर भी चर्चा कर सकते हैं आयोध्या के विकास कानियों के लिए आयोध्या जिवेलफ्मेंट अथॉरिटी यानि की एडिये की तरफ से 20 हजार करोड की योजनाएं तैयार की गई है